दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि एलएलबी की तीन वर्षीय या पाँच वर्षीय डिग्री पास करने के बाद आप लॉयर बन जाते हैं, परंतु एडवोकेट बनने के लिए आपको अपने स्टेट bar council में Enrollment कराना पड़ता है। इस Enrollment को करने के लिए लगभग सभी स्टेट बार काउंसिल्स के द्वारा मोटी फीस ली जाती है। यह Enrollment फीस सभी स्टेट्स के लिए अलग-अलग है, परंतु यह एडवोकेट एक्ट 1961 की धारा 24 का उल्लंघन है। मीन्स इस धारा में बताया गया है कि आप इतनी अधिक फीस नहीं ले सकते हैं, जिसके तहत संशोधन के बाद यह फीस जल्दी ही एडवोकेट एक्ट 1961 के अनुसार 600 रुपीज़ हो सकती है। इससे संबंधित सुप्रीम कोर्ट के नए नियमों को जानने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी प्रकार के लीगल अपडेट्स और legal jobs की इंफॉर्मेशन पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और सुप्रीम कोर्ट द्वारा न्यू लॉयर्स के Enrollment से जुड़ी खबर जान लेते हैं। तो दोस्तों, शीर्ष अदालत ने 10 अप्रैल को bar council of India अर्थात BCI और अन्य से देश भर में अधिवक्ताओं के रूप में कानून स्नातकों को नामांकित करने के लिए राज्य बार निकायों द्वारा वसूले जा रहे अत्यधिक शुल्क को चुनौती देते हुए जवाब मांगा था। पीठ ने कहा था कि हम इस पर नोटिस जारी करेंगे, यह एक महत्वपूर्ण मुद्दा है। याचिका में कहा गया है कि अत्यधिक नामांकन शुल्क अधिवक्ता अधिनियम 1961 की धारा 24 का उल्लंघन करता है। याचिका में दावा किया गया है कि उड़ीसा में नामांकन शुल्क 41,100 रुपीज़ है और केरल में 20,050 रुपीज़ है। ये फीस इसी तरह सभी स्टेट्स के लिए अलग-अलग है, लेकिन जो फीस है लगभग इन्हीं अमाउंट्स के आसपास सभी स्टेट्स की फीस है। दोस्तों, सीमित पारिवारिक आय वाले विधि स्नातकों को बड़ी राहत देते हुए उच्चतम न्यायालय ने शुक्रवार को कहा कि राज्य bar council अपने नियमों के तहत निर्धारित 600 रुपीज़ से अधिक नामांकन शुल्क नहीं ले सकती है। मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ और न्यायमूर्ति पी एस नरसिम्हा की पीठ ने सभी राज्य बार काउंसिलों को नोटिस जारी किया और उनसे जानना चाहा कि वे कानून स्नातकों से नामांकन शुल्क के रूप में कितना शुल्क लेते हैं और उनसे एक वर्ष में कितना पैसा एकत्र किया जाता है। पीठ ने कहा कि अधिवक्ता अधिनियम के अनुसार निर्धारित नामांकन शुल्क 600 रुपीज़ है और कोई भी राज्य bar council इससे अधिक शुल्क नहीं ले सकती है।
Bar council of India की ओर से वरिष्ठ अधिवक्ता मनन कुमार मिश्रा ने कहा कि नामांकन के लिए छः सौ रुपये शुल्क 1993 में तय किया गया था और तब से लागत कई गुना बढ़ गई है। पीठ मिश्रा से सहमत नहीं थी, जो BCI के प्रमुख भी हैं। मिश्रा ने मौद्रिक मुद्रास्फीति का जिक्र करते हुए कहा कि कानून में निर्धारित राशि मुद्रास्फीति के अधीन नहीं हो सकती है। पीठ ने कहा कि कानून एक सेवा उन्मुख पेशा है और अत्यधिक शुल्क नहीं लिया जा सकता, क्योंकि यह गरीब पृष्ठभूमि से आने वाले लोगों के हितों के लिए हानिकारक हो सकता है। इसने इसने सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता से मामले में अदालत की सहायता करने को कहा और इसे गर्मी की छुट्टी के बाद आगे की सुनवाई के लिए पोस्टपोन कर दिया। तो दोस्तों, इस प्रकार से आने वाला जो समय है, नए जो अधिवक्ता हैं उनको का जो उनका जो रजिस्ट्रेशन है केवल छः सौ रुपये में होने की संभावना है, क्योंकि इसका निर्णय जल्दी ही आने की संभावना है। बहुत बहुत धन्यवाद।